भारतीय राजनीति में बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने कुर्सी से ऊपर उठकर सोचा और जो वादा किया उसे निभाया। हम बात कर रहे हैं चौधरी देवीलाल की। पूर्व उप मुख्यमंत्री चौधरी देवीलाल राजनीति के असल किंग मेकर थे। वो राजनीति के उन गिने चुने शख्सियतों में से एक थे जिन्होंने अपना वादा निभाने के लिए प्रधानमंत्री की कुर्सी तक ठुकरा दी। आज भी चौधरी देवीलाल को राजनीति का सबसे भरोसेमंद ताऊ के तौर पर याद किया जाता है। चौधरी देवीलाल का जन्म 25 सितंबर 1914 को हरियाणा के सिरसा जिले के तेजा खेड़ा गांव में हुआ था। देवीलाल के पिता किसान थे। देवीलाल ने स्वतंत्रता आंदोलन में हिस्सा लिया और जब देश आजाद हुआ तो राजनीति के जरिए समाज सेवा के क्षेत्र में आ गए। 22 सालों के संघर्ष के बाद पहली बार उन्नीस सौ बावन में विधायक बने। इसके बाद 1956 में पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष बने। राजनीति में ताऊ कहे जाने वाले देवीलाल ने हरियाणा को अलग राज्य बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 1971 में देवीलाल ने कांग्रेस छोड़ दी और जब 1975 में देश में आपातकाल लगा तो देवीलाल ने इंदिरा की हुकूमत को कड़ी चुनौती दी। इमरजेंसी के दौरान वो तकरीबन 19 महीने जेल में रहे। इसके बाद चुनाव हुए तो उन्होंने जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा और जीते और बाद में हरियाणा के मुख्यमंत्री बने। उन्हें लोगों ने शेर हरियाणा का खिताब तक दिया। 80 के दशक में चौधरी देवीलाल ने लोकदल नाम की अलग पार्टी बनाई। उन्होंने हरियाणा के गरीब गुरबों के लिए न्याय युद्ध चलाया। इस आंदोलन ने उन्हें हरियाणा के किसान मजदूरों का चहेता बना दिया। चौधरी देवीलाल ने राजनीति में कई मुकाम हासिल किए। उनकी लोकप्रियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्नीस सौ सतासी के विधानसभा चुनाव में देवीलाल की पार्टी ने हरियाणा की 90 सीटों में से पिचासी सीटों पर जीत दर्ज की और देवीलाल दूसरी बार हरियाणा के सीएम बने। इन राजनीतिक बुलंदियों के बावजूद देवीलाल को सबसे ज्यादा उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में वीपी सिंह को प्रधानमंत्री की कुर्सी सौंपने की वजह से याद किया जाता है। कहा जाता है कि उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में चौधरी देवीलाल ने जो किया वो राजनीति में कम ही लोगों ने किया या शायद किया ही नहीं। दरअसल साल उन्नीस सौ नवासी के चुनाव के बाद संयुक्त मोर्चा के संसदीय दल की बैठक चल रही थी। इस बैठक में देवीलाल को संसदीय दल का नेता मान लिया गया था। प्रधानमंत्री की कुर्सी के वो बिल्कुल करीब थे। बैठक में विश्वनाथ प्रताप सिंह ने देवीलाल को संसदीय दल का नेता बनाने का प्रस्ताव रखा था, जिसका चंद्रशेखर ने भी समर्थन किया था। देवीलाल अपनी राजनीति के शीर्ष पर खड़े थे। उस बैठक में वो नेताओं का धन्यवाद करने के लिए खड़े हुए, पर वो बोले कि मैं सबसे बुजुर्ग हूं, मुझे सब ताऊ बुलाते हैं, मुझे ताऊ बने रहना ही पसंद है और मैं ये पद विश्वनाथ प्रताप सिंह को सौंपता हूं। जैसे ही देवीलाल ने ये शब्द कहे, पूरी सभा में सन्नाटा छा गया।
लोग हैरान थे कि देवीलाल ने ऐसा क्यों किया। भला प्रधानमंत्री की कुर्सी भी एक झटके में कोई ठुकराता है क्या? मगर देवीलाल ने ऐसा किया। राजनीति के जानकार कहते हैं कि उस वाक्य के बाद देवीलाल राजनीति के किंगमेकर बन गए। वीपी सिंह सिर्फ चौधरी देवीलाल की वजह से प्रधानमंत्री बन पाए। उस दौर में चंद्रशेखर वीपी सिंह को संसदीय दल का नेता चुने जाने के खिलाफ थे। उन्होंने संसदीय दल का नेता बनने के लिए चुनाव लड़ने तक का ऐलान कर दिया था। वीपी सिंह को अपनी जीत पर भरोसा नहीं था, लेकिन वीपी सिंह के पीछे ताऊ देवीलाल खड़े थे। हालांकि कहा जाता है कि संसदीय दल की बैठक से पहले देवीलाल और वीपी सिंह के बीच गुप्त समझौता हो चुका था। देवीलाल ने इसी समझौते में किए वादे का पालन किया और संसदीय दल के नेता की कुर्सी वीपी सिंह को सौंप दी। देवीलाल, वीपी सिंह और चंद्रशेखर दोनों की सरकारों में उप प्रधानमंत्री बने। 6 अप्रैल 2001 को देवीलाल का निधन हो गया, लेकिन आज भी लोग उन्हें ताऊ के तौर पर याद करते हैं।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए News nasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ News nasha.